नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे से होंगे। आज हम जिस टॉपिक की चर्चा कर रहे हैं वो है WALKING. WALKING यानी पैदल चलना। यूँ तो हम सभी लोग पैदल चलते हैं, लेकिन पैदल चलने में भी कुछ स्पीड मेंटेन करते हैं हम लोग। कुछ लोग स्लो चलते हैं, कुछ लोग मीडियम चलते हैं, कुछ लोग फास्ट चलते हैं। और और क्या आपको पता है कि पैदल चलना भी अपने आप में एक exercise है। आजकल की modernise day to day life में हम लोग पैदल बहुत कम ही चलते हैं। घर से बाहर निकलना, बाहर से बाइक, स्कूटी या फिर अपना कार का इस्तेमाल करना, ऑफिस पहुंचना, ऑफिस में लिफ्ट लगी होती है, लिफ्ट के सहारे ऑफिस में जाना, ऑफिस में अपने रिवॉल्विंग चेयर पे बैठ जाना। तो ये जो रूटीन हमने अपना रखा है, इसी को हम लोग सीडेंट्री रूटीन कहते हैं। मतलब कम से कम एक्टिविटी, बॉडी को exercise नहीं मिलता। तो ऐसे में एक सिंपलेस्ट, ईजीएस्ट और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट exercise है WALKING. WALKING जो कि आपकी बॉडी को हेल्दी रखती है, आपको एक्टिव रखती है, आपको वेट लॉस करने में मदद करती है और आपका स्टेमिना बिल्डअप करती है। ये exercise है WALKING. WALKING में भी हम बात कर रहे हैं brisk walking की। तो ये जो brisk walking है आपके HEART की हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। और जो लोग ओबेसिटी से परेशान हैं, वेट गेन से परेशान हैं, जिनका वज़न ज़्यादा है, उनके लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल है। तो ये brisk walking आखिर है क्या? ये brisk walking, brisk walking एक जो, जो हम जॉगिंग करते हैं और जो हम पैदल चलते हैं, इन दोनों के स्पीड की जो बीच की स्पीड हम मेंटेन करते हैं, ये brisk walking है। इसमें जो चलने की रफ्तार है वो लगभग तीन मील प्रति घंटा है या उससे थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है। और इसमें जो रफ्तार, जैसे मैंने आपने बताया, ये WALKING और जॉगिंग के बीच की रफ्तार होती है। इस रफ्तार में जब आप brisk walking कर रहे हैं तो आप सेंटेंसेस में बात तो कर सकते हैं, लेकिन आप गाना नहीं गा सकते। यदि आप ऐसा कर सकें तो आप समझ लें कि आप ब्रिस्क वॉक कर रहे हैं। करना कितना है आपको? कम से कम 20 मिनट। इस 20 मिनट के दौरान आपके जो स्टेप्स हैं लगभग 3000 से साढ़े तीन हज़ार स्टेप्स आपके हो जाएंगे। ये करना कितने दिन है? हफ्ते में कम से कम पाँच दिन, फाइव डेज़ अ वीक। इससे क्या फ़ायदा होने वाला है वो हम आगे बात करेंगे, लेकिन स्टडीज़ में ऐसा पाया गया है कि ये जो किसी भी इंसान के सडन डेथ के रिस्क को 30 परसेंट तक कम कर देती है। तो अब बात करते हैं brisk walking को स्टार्ट कैसे किया जाए। brisk walking को स्टार्ट करने के लिए कोई special ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है, कोई special औजार की ज़रूरत नहीं है, कोई special स्किल की ज़रूरत नहीं है, कोई मेंबरशिप की ज़रूरत नहीं है। तो ब्रिस्क वॉक के लिए आपको चाहिए एक जोड़ी जूते, एक अच्छा वातावरण, पार्क, खाली जगह, खाली मैदान और आपके अंदर एक संकल्प, बस आपका काम हो गया। और चलते वक्त आप स्टार्ट कीजिए, स्लो पेस में स्टार्ट कीजिए, कम स्पीड में, पहले एक से तीन मिनट तक। इसके बाद आप अपनी स्पीड को बढ़ाइए, वही स्पीड लगभग तीन या उससे थोड़ी सी ज़्यादा मील प्रति घंटे की स्पीड पर आप आ जाएंगे। और अपना चलते वक्त, brisk walking करते वक्त बॉडी का एक राइट पोस्चर, बैक यानी रीढ़ की हड्डी का एक राइट पोस्चर आप मेंटेन। टाइम की बात करें, टाइम जो है ब्रिस्क वॉक का क्या है, बेस्ट टाइम की बात करें तो ऐसा बेस्ट टाइम नहीं, आप लंच में भी कर सकते हैं, मॉर्निंग आवर्स में भी कर सकते हैं और इसको इवनिंग में भी कर सकते हैं। मॉर्निंग आवर्स में जैसे हम मॉर्निंग वॉक लेने के लिए जाते हैं सुबह सुबह उठने के बाद, अपना रूटीन पूरा करने के बाद, तब आप कीजिए। लंच टाइम में, लंच टाइम से लंच करने से पहले करें तो और अच्छी बात है। लंच के आधा घंटे बाद या तो आप brisk walking करें तो वो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। इवनिंग में डिनर करने से पहले यदि आप 20 मिनट की brisk walking करते हैं तो वो आपके लिए बहुत इफेक्टिव और बहुत बेनिफिशियल होगा। तो बात करते हैं brisk walking से होने वाले बेनिफिट्स के बारे में। ये एक बहुत ही अच्छी cardiac exercise है जिसमें कि कार्डियोवैस्कुलर रिस्क फैक्टर, जो HEART से रिलेटेड बीमारियों के रिस्क फैक्टर हैं, बहुत हद तक brisk walking से कम होने में सहायता मिलती है। ये फैट लॉस में बहुत मदद करता है, खासकर पेट के आसपास जो फैट डिपॉजिट है उसको कम करता है। ये मूड को इम्प्रूव करता है। स्टडीज़ में ऐसा देखा गया है कि 10 minutes of brisk walking per day mental health improve करने के लिए बहुत ही सहायक है। इसके अलावा ये आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को बढ़ाता है, लाइफ की लॉन्गेविटी को बढ़ाता है। ये कार्डियोवैस्कुलर जो है डिजीज़ के रिस्क फैक्टर्स को कम करके किसी भी इंसान की ज़िंदगी में 15 से 20 साल ऐड कर सकता है, 15 से 20 साल उसकी लाइफ को बढ़ा। इसके अलावा बेनिफिट की अगर बात करें, फ़ायदे की बात करें तो वो है डायबिटीज़ में। डायबिटीज़ के बारे में क्या ही बोलें, नाक में दम कर रखा है इस बीमारी ने और डब्ल्यू एच एन ओ ने इंडिया को वार्निंग दे रखी है कि आपकी कंट्री में डायबिटीज़ के पेशेंट बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। तो ये brisk walking एक ऐसी exercise है जिसको कि लगभग हर उम्र का व्यक्ति कर सकता है, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो। और डायबिटीज़ में ये बहुत ही हद तक बेनिफिशियल है आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल करने। तो हमारा गोल क्या होना चाहिए ब्रिस्क वॉक करते वक्त? हमें 20 मिनट कंटिन्यूस WALKING करनी है एट अ ब्रिस्क पेस, यानी आपकी जो रफ्तार होगी वो तीन से चार, तीन से चार मील प्रति घंटा होगी। उसमें आपका हार्ट रेट जो होगा, आपके मैक्सिमम हार्ट रेट आपका बढ़ा होगा, कितना बढ़ा होगा? जितना आपका मैक्सिमम हार्ट रेट है उसमें 50 से 70 परसेंट रेट और ऐड कर दीजिए।
और उसमें जोड़ दीजिए। जैसे कि मान लीजिए आपका हार्ट रेट अगर 70 है तो इसका 50 परसेंट पैंतीस होता है, तो जब आप ब्रिस्क वॉक करेंगे तो आपका हार्ट रेट 105 के आसपास आएगा। और, और यदि आपका हार्ट रेट, दिल की धड़कन का रेट जो है 80 है, तो उसका अगर 50 परसेंट लेंगे तो 40 हो जाएगा, तो उसका 40 अगर 40 परसेंट ऐड करेंगे तो वो 120 होगा, और अगर 70 परसेंट ऑफ 80 ऐड करेंगे तो लगभग पचपन छप्पन होगा, तो आपका हार्ट रेट 120 के आसपास आएगा। यानी जब आप brisk walking कर रहे हैं और आपका अगर मैक्सिमम हार्ट रेट 80 है तो आपका ब्रिस्क वॉक करते वक्त हार्ट रेट लगभग 120 से 135 के आसपास चलेगा। तो ये अच्छी एक cardiac exercise है। BRISK WALKING स्टार्ट कीजिए। स्टार्ट आप पहले एक मिनट थोड़ा सा स्लोली करें, इसके बाद जब बॉडी आपकी अकस्टम हो जाए तो आप थोड़ा सा तेज़ करें, और पहले एक दो हफ्ते के बाद आपकी बॉडी इतनी अकस्टम हो जाएगी कि आप 20 मिनट से ज़्यादा का ड्यूरेशन आप दे सकते हैं, 30 मिनट, 40 मिनट या एक घंटा, हफ्ते में 5 दिन। तो बंधुगण उठिए, जूते पहनिए, बाहर निकलिए, गार्डन में जाइए, पार्क में जाइए, सड़क पे जाइए, घास पे चलिए और चलिए और चलते रहिए, क्योंकि चलती का नाम ही गाड़ी है। आज की इस वीडियो को देखने के लिए और मेरी बातों को ध्यान से सुनने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। किसी और वीडियो में किसी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक take care, good bye, thank you.